हे मधूमक्षी पेड़ में लटकती है यह फूल वालता हाँ पर खेत में हम पहली बार देख रहे हैं कि खेत में मद्यू मक्की को पाला जाता है मद्यू आठ दिन में एक हफ्ते में लिखलता है अच्छा एक हफ्ता में हाँ एक हफ्ता में 30-40 वो डब्बे बढ़ते हैं देली उलोग में आपका स्वागत है और आज आपको लेकर आए हैं जो है खेत घुमाने के लिए यूपी में आज सोचे कि साधी वादी काफी निपड़ गये सब कुछ हो गया तो चलते हैं खेत उत्रुमा देते आपका तो वही आए हैं खेत पे तो देखिए सब जुगजा हो रहा है यह देखिए यह पानी जा रही इंजन चालू है आगे आगे सरसो रोपा हुआ है पूरा हरा भरा है यहाँ पानी चालू है इस ट्यू बेल इस ट्यू आपके पास आए हुए हैं सब अपने अपने काम में लगे हुए हैं इसम सकून लग रहा है दूर दूर तक जो है घर नहीं है तम बोले क्यों आज खेट घूमा जाए तो सब खेट में काम कर रहे हैं सब दूर दूर तक कुछ नहीं है देख रहे है दूर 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 आए हुए है तो गाइस तभी काम चालू है, सर्सोर लगा हुआ है, और यह तो तयार हो गया है, सर्सोर और यहाँ पर काम चालू है, यहाँ पर अभी रोपा गया है, कुछ दिनों में, और एकाक महीन में यह भी तयार हो जागा, इसके तरह यह थी तयार हो जागा, तो गाउन में काफी सकून लग रहा है, तब सोच़ आपको घूमा दे, गाउन, साधी तो आपको देखा चुके हैं, तब गाउन भी देखा र लग रहा हरा भरा सरसो पीला पीला उसका फूल वाव इतना अच्छा वाइब आरा पुछिए मत तो एक दो दिन आरुकना है फिर घर चल जाएंगे इसलिए बोले साधिवादी के तो वीडियो आपको देखा चुके अब बोले थोड़ा खेत खलियान देखा देते हैं अब मे देने रही है कितना अच्छा लग रहा है मिलते फिर देखिए यह यहां पर दवाय पड़ा रही है देख रहे ना खेत में पूरा दवा पड़ा रहा है यह देखिए आलू ही है अब यही सी जाने ना अच्छा उसके बाद तो इसके बाद ग्याहूं की तो आये का वह यह बर्शिंग चारा है हां चारा चारा बैसना चारा ओ इसमें कुछ नहीं है अभी इसमें कुछ नहीं अब बैस का चारा के लिए है अब बैस का चारा भी रूपता है अधिया वह तो ना इसी सुनें देखिए अभी हो रहा बैस के लिए चारा तयार है इधा आलू है इधा चारा है जो भेंश का चारा उबेगा और यह सर्सों को दिखाते एक सी मधु मख्षी जो आप लोग देखते होंगे पेड़ में और यहां पर मधु मख्षी जो है यहां पर किये हुए है हाँ ना जादा दूर मैं जगाट लेगा यह देखिए यह मधु मख्षी जो क्या कि इसका अंदर क्या है डबा का अंदर डबा के अंदर डबा के अंदर एक डंडा परा होता है अच्छा मिठी से उसे पर बैठते हुआ हो त pushing मद कब निकलता है मद लेगलता है महीना समय यह गालती जो चुजख रह wrath आप लों पेड में देखे होंगे कि मधुमख्छी जोय पेड में जो लटकती ए यह वह भूल वाले पेड़ में काफी हर कोई पेड़ में हर किसी पेड़ में पर खेत में हम पहली बार देख रहें कि खेत में मधुमक्की को पाला जाता है अब उसी से मध निकाला जाता है शी कि अधर भी काफी डिब्बे हैं आगे काफी डिब्बे हैं जोपड़ी में भी है और गाइस आप देखें पेड़ुन में देखते हैं मध्धुमक्षी जो पाला जाता है मध्ध निकालने के लिए महीना 15 दिन में मध्ध हो जाता है कितने दिन में लिखलता है मध्ध आठ दिन में एक अप्टान लिखलता है अच्छा एक अप्टा में 30-40 वो डब्बे बढ़ते हैं और तो रात कहा लगी है हम बहुत दूर रहा है हम तो बेवर रात हैं तो पप्पु वरे रहा है अप्टान आए तो लेवान आए और रोज पिए अगी हां मतलब कि हम ही रात बेवर रहे और जे रात हैंगे पटना अच्छा है है हम अच्छा है हम दमाने बड़े अच्छा है अच्छा है नाई करी बहुत दूर है अपसिया अच्छा है अच्छा है अच्छा है का वी सिकंदर रावाइं सिकंदर राव तो रहे तो आपको देखा दिये मधु मख्य भी जो है पाला जाता है अच्छा हफता में कितने एक हफते में कितने डब्बे निकलते हैं हिस्त ऑसा चालिश डब्बे केतने किलो वाले डब वही एक किल्लो वाले वह फंदा पंदा लीटर कि एक हफते में तो तो काफि फाइदे वाला चीजा यार फ्राइदर कि तहिस आपब मक्य लाते कहां से यह बैढर छे लाते पाला ने जेल है आच्छा है पाले जाते हैं तो ठीक है दोस्तों आज कब लोग यहीं कंपिलिट करते हैं इसी तब प्यारा सपोर्ड बनाए रखें आपको खेत आयते देखाने के लिए सब्सक्राइब करते हैं तो आज कब लोग यहीं कंपिलिट करते हैं इसी तब प्यारा सपोर्ड बनाए रखें खुश रहें परिवार के साथ सब्सक्राइब